नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel target for IAS mppsc with kk. आज है 4 मई 2022 और हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर। काफी कुछ इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर, आप सभी को मालूम होना चाहिए। मध्य प्रदेश का एक प्रतिष्ठित सम्मान है जिसका नाम है डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर राष्ट्रीय सम्मान, और इससे किसे सम्मानित किया गया है उस सबको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। क्या-क्या उनके बैकग्राउंड है जिन्हें इससे सम्मानित किया गया है, सभी कुछ आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके साथ ही साथ कुछ अन्य इंपॉर्टेंट फैक्ट भी डिस्कस करेंगे, जैसे कि माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा जो मध्य प्रदेश का माध्यमिक शिक्षा बोर्ड मंडल है उससे कहा गया है कि एक महान विभूति हैं जिनका चरित्र मध्य प्रदेश के जो बच्चे हैं उनको पढ़ाया जाएगा, अर्थात उनको सिलेबस में शामिल करने की बात कही गई है। <clears throat> और भी अन्य इंपॉर्टेंट फैक्ट हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं without wasting your time today's current affair video. हमारा पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में जिन मंदिरों की जमीन नहीं है उनके पुजारियों को कितने हजार मानदेय दिया जाएगा? तो दोस्तों यह मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की घोषणा है कि ऐसे मंदिर जिन मंदिरों में जमीन नहीं है, आप सभी ने देखा होगा काफ़ी सारे मंदिर होते हैं जिनका पूरा का पूरा जो <clears throat> व्यय होता है उसके लिए कुछ ज़मीन होती है जो दान के माध्यम से दी जाती है, परंतु काफ़ी सारे ऐसे मंदिर हैं जिनके पास ज़मीन नहीं है और वहाँ पर पुजारियों के लिए रोजगार का कोई सहारा नहीं है। इसी को देखते हुए माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने घोषणा की है कि उन्हें एक मानदेय दिया जाएगा, अर्थात एक निर्धारित मानदेय उन्हें दिया जाएगा। तो वह कितना मानदेय होगा उसको हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर एक दो हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, पंद्रह सौ या फिर एक हज़ार। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर टू, पाँच हज़ार रुपये मानदेय दिया जाएगा मध्य प्रदेश के ऐसे पुजारियों को जिनके पास दोस्तों जमीन नहीं है। <clears throat> जिन मंदिरों की जमीन नहीं है उनके पुजारियों को पाँच हजार मानदेय दिया जाएगा। जिन मंदिरों के पास अधिक भूमि है उनके मानदेय की भी व्यवस्था करेंगे। जमीनों की नीलामी का अधिकार पुजारियों के पास रहेगा। मंदिर की संपत्ति सुरक्षित रहे इसलिए समिति बनाएंगे, यह कहा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं मध्य प्रदेश में स्कूली पाठ्यक्रम में किसका चरित्र शामिल किया जाएगा। शुरुआत में ही मैंने आपको बताया था एक महान विभूति हैं जिनके चरित्र को मध्य प्रदेश के पाठ्यक्रम में शामिल करने की बात कही गई है, तो वह कौन है? आपका ऑप्शन नंबर एक है भगवान परशुराम, आपका ऑप्शन नंबर दो है भगवान भोलेनाथ, आपका ऑप्शन नंबर तीन है भगवान हनुमान या फिर इंद्रदेव। इसका राइट आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर एक भगवान परशुराम। आप सभी को मालूम है कि अक्षय तृतीया के दिन भगवान परशुराम का जन्म उत्सव मनाया जाता है और उसी दिन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा आप सभी को मालूम है कि लगभग 22 फीट ऊंची मूर्ति का अनावरण किया गया है भोपाल में, और उसी सम-, समारोह में शामिल होने गए थे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, जहां पर उन्होंने घोषणा की है कि भगवान परशुराम का जो चरित्र है वह बच्चों को पढ़ाने के लिए शामिल किया जाएगा। और आप सभी को मालूम होना चाहिए भगवान परशुराम पीठ कहाँ पर है मध्य प्रदेश में, तो जाना पाव याद रखना है दोस्तों। और जाना पाव से ही दोस्तों एक नदी का उद्गम होता है, उसका जवाब आपको देना है कौन सी नदी है। काफ़ी ईजी है, आई होप आप लोग जरूर बता देंगे। इसके साथ ही साथ में दोस्तों आपको याद रखना है कि जो पाठ्यक्रम में शामिल करने की बात की गई है, इससे पहले शंकराचार्य के पाठ्यक्रम को भी इसी में शामिल करने की बात की गई थी, अर्थात पाठ्यक्रम में शामिल करने की बात की गई थी। और एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट था गीता, याद रखना है आपको दोस्तों, जो काफ़ी पवित्र ग्रंथ है और जीवन में मार्गदर्शन प्रदान करता है, उसे भी पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है। तो इनको आपको याद रखना है। तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जिन्हें मध्य प्रदेश के पाठ्यक्रम में शामिल किया गया या फिर जो चर्चा में रहे। आगे बढ़ते हैं। सनातन परंपरा कभी छूट नहीं सकती, लेकिन राजधर्म भी जरूरी है, इसलिए समाज कल्याण के लिए संस्कृत के विद्वान जरूरी हैं। हम संस्कृत के शिक्षकों की भर्ती लगातार कर रहे हैं। मैं पाठ्यक्रम समिति को निर्देश दूंगा कि परशुराम जी के चरित्र का पाठ्य कोर्स में शामिल किया जाए, यह कहा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा। काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं देश में कितने स्थानों पर मेडिकल डिवाइस पार्क की स्वीकृति दी गई है। काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है दोस्तों, राष्ट्रीय स्तर पर इन पार्क की व्यवस्था की गई है, तो कितने स्थानों पर दी गई है? आपको ऑप्शन नंबर एक है चार स्थानों पर, पांच स्थानों पर, आठ स्थानों पर या फिर दस स्थानों पर। इसका राइट आंसर है दोस्तों आपको ऑप्शन नंबर एक, चार स्थानों पर दोस्तों भारत में मेडिकल डिवाइस पार्क की स्थापना की मंजूरी दे दी गई है। अब आगे देखते हैं, इन चार स्थानों में से दोस्तों मध्य प्रदेश का केवल और केवल एक शहर शामिल है और इसे आपको याद रखना है। तो देखते हैं मध्य प्रदेश के किस शहर में मेडिकल डिवाइस पार्क की स्वीकृति कर दी गई है। काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये दोस्तों। तो मध्य प्रदेश का ऐसा कौन सा शहर है जहां पर जो मेडिकल पार्क डिवाइस है इसकी स्वीकृति कर दी गई है? आपको ऑप्शन नंबर एक उज्जैन, दमोह, इंदौर या फिर जबलपुर। इसका राइट आंसर है दोस्तों आपको ऑप्शन नंबर एक, बाबा महाकाल की नगरी उज्जैन में मेडिकल डिवाइस पार्क की मंजूरी दे दी गई है। पूरे भारत में चार जो है प्रमुख रूप से शहर जहां पर इनको अनुमति दी गई है, उसमें से एकमात्र मध्य प्रदेश का शहर है जिसका नाम है उज्जैन। उज्जैन को दोस्तों अवंती के नाम से भी जानते हैं। इसके दोस्तों आपको याद रखना है, इसके दो राजधानियां हुआ करती थी प्राचीन काल में। एक उत्तरी राजधानी थी जिसे हम लोग क्या बोलते हैं वर्तमान में उज्जैन, और इसके बाद दक्षिणी राजधानी थी जिसे हम लोग अवंती के नाम से जानते हैं। तो इसको आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगा अभी हाल ही में भारत की पहली वैदिक घड़ी लगाई गई है, तो वह कहाँ पर लगाई गई है? उज्जैन में ही लगाई गई है। अभी हाल ही में परमार कालीन शिवलिंग कहाँ पर मिले हैं? तो वह भी उज्जैन में ही मिले हैं। उज्जैन के प्रमुख स्थल कौन कौन से हैं? जैसे कि मंगलनाथ मंदिर काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, गढ़ कालिका मंदिर तो यह भी काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, संदीपनी आश्रम जहाँ पर भगवान कृष्ण द्वारा शिक्षा ली गई थी तो वह भी उज्जैन में ही है, इसको भी आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके साथ ही साथ में आपको याद रखना है दोस्तों कि जो उज्जैन है वहीं पर आपको याद रखना है बोहरो का रोजा है, तो इसको भी याद रखना है दोस्तों, बोहरो का रोजा भी यहीं पर है, तो इसको भी याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। दमोह से याद रखना है दोस्तों, यहाँ का एक प्राचीन स्थल है, उसका नाम क्या है? संग्रामपुर, इसको याद रखिए, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है संग्रामपुर। इसके साथ ही साथ आपको याद रखना है दोस्तों इंदौर। इंदौर से संबंधित कुछ फैक्ट आपको बता देता हूँ। लगातार पांच बार स्वच्छता सर्वेक्षण में टॉप पर रहा है, इसको आपको याद रखना है। इसके साथ ही साथ में जैसे ही आप इंदौर में आगे बढ़ेंगे तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि लाइट हाउस योजना का क्रियान्वयन एकमात्र शहर में किया जा रहा है, जिसका नाम क्या है? इंदौर है, तो इसको भी आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही साथ में दोस्तों <clears throat> इंदौर से संबंधित एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता देना चाहूँगा कि जो चमड़े के खिलौने हैं, किसके खिलौने दोस्तों? चमड़े के खिलौने हैं, इसका पार्क कहाँ पर है दोस्तों? इसको जीआई टैग, सॉरी दोस्तों, इसका जीआई टैग कहाँ पर दिया गया है? इंदौर को दिया गया है। इसके साथ ही साथ में याद रखना है दोस्तों, लकड़ी के खिलौनों का जीआई टैग किसे दिया गया है? सीहोर को दिया गया है। किसे दिया गया है? सीहोर को दिया गया है। लकड़ी के जो खिलौने हैं उनका जीआई टैग किसे दिया गया है? सीहोर को दिया गया है। इसके साथ ही साथ में कड़कनाथ मुर्गे का जीआई टैग किस जिले को दिया गया है दोस्तों? झाबुआ। याद रखिए, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, 2018 में दिया गया था, अगस्त वह महीना था, इसको आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। इस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> सीएम श्री चौहान ने कहा कि मेडिकल डिवाइस पार्क में स्थानीय लोगों को रोजगार के अवसर प्रदान किए जाएंगे, व्यवसायियों को सभी प्रकार की सुविधा उपलब्ध कराई जाएंगी। देश में चार स्थानों पर मेडिकल डिवाइस पार्क की स्वीकृति दी गई है, जिसमें प्रदेश के उज्जैन में यह पार्क स्थापित किए जा रहा है, तो इसको आपको याद रखना है। और इसके साथ ही साथ में आपको याद रखना दोस्तों, मेडिकल जो आपके यहाँ पर डिवाइस पार्क है और मेडिकल ड्रग पार्क की स्थापना कहाँ पर किया जाना है, होशंगाबाद में किए जाना है, तो इसको भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर राष्ट्रीय सम्मान से कितने लोगों को सम्मानित किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों, दो लोगों को सम्मानित किया जाएगा डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर सम्मान से। अब वह दो लोग हैं कौन? आपका ऑप्शन नंबर एक है रवींद्र कोरी सेटार, सेकंड है आपका नारायण व्यास, दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आप सभी को मालूम ही होगा, दोनों, अर्थात दो लोगों को सम्मानित किया गया है। अब इनसे क्या क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं, यह कौन है, इन्होंने किस क्षेत्र में कार्य किया है, उस सबको हम यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं हमारे मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक मंत्री कौन है, सुश्री उषा ठाकुर है, और इन्हीं के द्वारा यह अवार्ड प्रदान किया जाएगा। जो दो लोग हैं उनका नाम है, एक है रविंद्र और एक है डॉक्टर व्यास, इन्हें विभूषित किया जाएगा। अब देखते हैं इससे इंपॉर्टेंट कुछ फैक्ट। सबसे पहले देखते हैं रविंद्र, प्रोफेसर रविंद्र को देखते हैं।
प्रोफेसर रविंद्र का जन्म दोस्तों 8 जुलाई उन्नीस सौ बावन को हॉस्पेट कर्नाटक में हुआ था। उन्होंने प्रोफेसर एच डी सकलिया के सानिध्य में, दोस्तों प्रोफेसर एच डी सकलिया काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है क्योंकि जितने भी पुरातत्व खोजें हुई हैं मध्य प्रदेश की इंपॉर्टेंट, जिसमें जैसे कि नर्मदा नदी की जो पूरा का पूरा पाषाणकालीन खोज की गई है वह किसके द्वारा की गई है, डॉक्टर एच डी सकलिया, जिनका नाम पूरा नाम क्या है, हसमुख हीरा लाल सकलिया इन्हें कहा जाता था, इनके द्वारा इसकी खोज की गई है। तो इसको आपको याद रखना है। नरसिंहपुर के आसपास जितनी जो खोज की गई है, नर्मदा घाटी की खोज की गई है, वह इन्हीं के द्वारा की गई है। तो इनके सानिध्य में इन्होंने कार्य किया है, प्रशिक्षण प्राप्त हैं जी। इसके बाद में इन्होंने पुरातत्व में प्रागैतिहासिक को अपना विषय चुना एवं भारतीय प्रागैतिहासिक को विषय में महत्वपूर्ण स्थान दिलाने में अहम योगदान दिया है। विभिन्न वैज्ञानिक प्रयोगशाला एवं शोध पत्रिकाओं से सक्रिय रूप से यह जुड़े हुए हैं। कुछ शोध पत्रिकाओं का संपादन भी किया है। सेवानिवृत्ति के बाद इन्होंने डॉक्टर डी सी सरकार प्राइवेट चेरियर प्रोफेसर 2013-15, doctor Vishnu Shridhar Wakankar senior fellow 2015-17, उच्च शिक्षा अनुदान आयोग के इमेरिटस फेलो 2017-19 और भारतीय इतिहास अनुसंधान परिषद के सीनियर विधा विषयक फेलो 2019-21 के रूप में अनेक शोध कार्य किए हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट विभूति कौन है, डॉक्टर नारायण व्यास। इनका जन्म 5 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को उज्जैन में हुआ था, अर्थात यह मध्य प्रदेश से ही संबंधित हैं। गुरुवर पद्मश्री डॉक्टर विष्णुधर वाकणकर के पद चिन्हों पर यह, यह भी उनके शिष्य थे। उन्होंने भारतीय शैली चित्रकला को विश्व पटल पर विशेष स्थान प्रदान किया है, अहम योगदान दिलाया है। 2009 में सेवानिवृत्ति के बाद पुरातत्व में विशेष शैली चित्रकला के संरक्षण एवं प्रबंधन के लिए भोपाल के विश्वविद्यालय, महाविद्यालय एवं विश्वविद्यालय के छात्रों एवं शोधार्थियों के लिए सतत प्रेरणा स्रोत बने हुए हैं। उनके 100 से अधिक शोध पत्र प्रकाशित हो चुके हैं। आज के आपके क्वेश्चन, 2 मई को लाडली लक्ष्मी योजना के साथ साथ कौन सी योजना लागू की गई है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाडली लक्ष्मी दिवस 2 मई की जगह अब कब मनाया जाएगा? तो thank you so much watching this video. बने रहे हमारे साथ target for IAS and mppsc with kk। Telegram channel को जरूर से जरूर ज्वाइन करिए, वहां पर आपको इस सभी लेक्चर की पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। Thank you so much watching this video.